एलो फ्रेंड्स, ओ जनक मारू, मारी आ यूट्यूब चेनल मा अपनो स्वागत करूछू। मित्रो, आजे आ वीडियो सेशन मा अपने सव साथे मडीने डिपलोमा कोंपिटर एंजीनेरिंग ना कॉंपिटर प्रुग्रामिंग सब्जेक नी एक इंट्रोडक्शन लेवानी छेुए। तमने जानीने नवाई लाग से कि आ सब्जेक मा आपने प्रुग्रामिंग लेंग्वेज नी सवथी बेजिक न खुब ज इंपोर्टेंट एवी सी लेंग्वेज वी से समझवानू छे आ सब्जेक मा आपने जेटला टोपिक्स डिसकेशन करवाना चीए बद्धा टोपिक्स चेप्टर वाईज जो सिलेबस मा जोईए तो चेप्टर वन नू नाम फ्लोचार्ट एन अल्गोरिदम चेप्टर टू इस बेजिक्स अफ सी चेप्टर थी इस ओपरेटर एन एक्स्प करिशुख. So, let's start chapter wise discussion of this interesting session. मितरो सवथी पेला चेप्टर वन नी वाद करिये तो इनू नाम चेप्टर नाम फ्लोचार्ट एन अल्गोरिदम आ समय मा मितरो एक व्यक्ति बीजा व्यक्ति साथे वाद्चित करवा माटे लेंग्वेज नी खुबच जरूर पड़े छे. अग्ति एक व्यक्ति बीजा नी लेंग्वेज ना समझता होई तो बनने एक व्यक्ति साथे कॉम्यूनिकेशन करी शक्ता नधी. आथी यहूँ कई शकाए कि कॉम्यूनिकेशन करवा माटे लेंग्वेज एक खुबच महत वनू अंग छे. एविज रिते मित्रों कॉंपुटर सिस्टम साथे जो तमारे कॉम्पुटर सिस्टम करू हो तो पन लेंग्वेज नी जरूर पड़े छे कान के आप सवने ख्याल हसे अथो आप यह शांबडियू पन हसे कॉंपुटर सिस्टम एक प्रकारनों इलेक्ट्रोनिक डिवाइस छे अने ते बाइनरी लेंग्वेज समझे छे माटे आपने तेनी कॉंपुटर प्रोग्रामिंग लेंग्वेज समझ भी पड़ से आपने कोई पन कॉंपुटर प्रोग्रामिंग प्रोब्लेम सोल करवा माटे बे रस्ता छे मित्रो आपने जो binary language भी से ख्याल नहीं आवे तो computer साथ आपने communication करी शक्षू नहीं आवा problem ने solve करवा माट है computer programming subject नी अंदर आपने बे रस्ता आप एला छे there are two types of problem solving method very first is flowchart and second one is algorithm मित्रो आप बन्य topics आपने आ chapter number 1 नी अंदर discuss करवाना छे मित्रो बिजा चेप्टर नी जो बात करी है तो बिजा चेप्टर नी अंदर नाम जे उचे basics of C आ C programming language नी सोद अथवा तो introduce कोने करी तो कब डेनिस रीची नामना व्यक्ति है 1972 नी अंदर करेली छे मित्रो आ चेप्टर नी अंदर आपने चेटला topic discussion करवाना छे नी अंदर पैलो topic छे history of C के जे नी अंदर आपने जो युशू के C language नू नाम केम C languages राख्यों केम B नो राख्यों A नो राख्यों ABCD नी अंदर कोई पन आलफाबेट न राख्या पन C language नू नाम C ज राख्यों आपने तोपिक नि अंदर घंढा बद्धा components चे लेंग्वेज ना कोई पन लेंग्वेज मित्रो घंढा बद्धा components नी मदत्ति बनती वोई छे तो आ component नू कलेक्षन C language ना component नू कलेक्षन आपने आ चेप्टर निअंदर डिसकस करी शूू त्यार बाद आ चेप्टर नि अंदर components और history उपर्थी आपण C language नू एक structure छे ते आपणे discuss करवानू छे काणके कोईपण लेंग्वेज चे मित्रो एक structure उपर्थी बनती होई छे अटलेज आ बद्धा कंपोनेंट समझ जिया पछी आपने आवा कंपोनेंट उपरती C language नू स्ट्रक्चर समझ छू अन्य आ C language नू स्ट्रक्चर बेजिक छे खुब ज़रूरी छे अटलेज कोई पन लेंग्वेद नू स्ट्रक्चर आपने इना उपरती समझी शका छे मित्रो त्यारबाद आ चेप्टर नियंदर आपने C language नियंदर यू स्टती एवी डेटा टाइप्स छे वेरियेबल डिकलेरेशन छे ए पन सिखुब पडशे मित्रो अत्यार सुधी आपने फक्त थियरीज बनिया छे परंदो डिपलोमा एंजिनेरिंग मा थियरी साथे प्रेक्टिकल पन सिखवा पडशे तो आ पर्पस थी आपने आ चेप्तर थी आपने जे स्ट्रक्चर समझिये ची ये स्ट्रक्चर ने अनुरूप एने रिस्पेक्टिव आपने प्रूग्राम पन पर्फोर्म करवा पडशे तो मित्रो आपने जोई हो छे के सी प्रूग्रामिंग लेंग्वेज ना जितला पन प्रूग्राम छे ये बदा टर्बो सी ना कंपाइलर नी अंदर बदा करता होई छे अने आ compiler आपने प्रूग्राम ने machine language मा convert करवा माटे use करिशू अने output आपने generate करिना आपसे तो मित्र आ चेप्टर नी अंदर घुन बुदो आपने लर्न करवानों जो history of C, component of C and structure of C using these three topics we have to perform various programs of C language मित्र त्यार बाद chapter number 3 नी जो बात करिये तो chapter number 3 नू नाम जो operator and expression अब मित्र आ चेप्टर मा आपने अलग-अलग topics जवा के operator अट लेशू तेना types केटला होई precedence अट लेशू चेनी मदद ती आपने कोई पन arithmetic अने logical operation करी शक्खी चू मित्र आ बद्दू आपने आ चेप्टर number 3 नी अंदर discuss करवानों छे आपनी screen नी अंदर तमने देखा तू अचे आपने लखेलू चे y is equal to a plus b तो मित्र आ चेप्टर मा आपने आपने उपन लर्न करीशू के a और b चे ओपरांड चे what is operand प्लस अने equal to चे बन्य ओपरेटर चे अब दू equation भेगू थे न तियर शुद्य आपने आपने फॉर्मिला के तता equation के तता हवे आपने शू के शू एक्स्प्रेशन के शू तो मित्र आ चेप्टर नी अंदर आपने टोटल types of operator चेक करवाना चे त्यार बाद आ चेप्टर नू main topic चे प्रिशिडेंस तो operator प्रिशिडेंस पन आपड़े आपने अचेप्टर नी अंदर चेक करीशो त्यार बाद मित्रो चेप्टर नंबर फूर नी जो बात करिये तो चेप्टर नंबर फूर नू नाम चे decision making statement अथवा decision statements मित्रो आपड़ा अतियार सुधी चेटला पन operator third chapter मा जोए आशे ए operator नी मदद थी ज्यारे अपन computer language नी अंदर condition raised थाई एनो मतला बेवो थाई के user ज्यारे नकी करवानू थाई के क्यो कई बाजू जवु मारे true पाट मा जवु के false पाट मा जवु yes पाट मा जवु अथवा no पाट मा जवु it means that whenever user want to take decision at that time we have to discuss decision statements मित्रो computer programming language नी अंदर चेटला पन question decision type ना होई छे ए बद्दा आई चेप्टर नी अंदर आपड़े discuss करवाना छे तो computer programming language मा अंदर चार प्रकारना decision statements cover थाए छे तो पेलू छे if else statement बिजू छे nestative statement third one is if else letter statement and fourth one is switch statement तो आँ बद्दा statement नो यूज करी अन्ने केवी रितना decision लेऊ केवी रितना आपड़े condition ने चेक करवी ये बद्दू आपड़े chapter number 4 नी अंदर discuss करवाना छे मित्रो chapter 5 नी जो बात करिये तो chapter 5 नो नाम छे loop control statement अपनी स्क्रीन उपर आप जो ही सकता के मैं आया 9 नो table लखे लू छे it means that 9 1 0, 9 2 0, 18 9 3 0, 27 अब दो आखो में 9 नो table लखे लू छे मित्रो आप जो सो के 9 ने में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 9 ने 10 एनो मतलब एवो थाई 9 ने में 1, 5, 1, 10 वखत एकने एक संख्या साथे multiplication करेलू छे तो एनो मतलब एवो थाई के 1 ने एक काम हूँ 10 वखत करू छू तो आउँ बदू काम जे छे आउँ बदू जे statements चे के जेनी मदद थी आपने घणा बदा वखत लखेलू काम एक वखत लखी ने करी शकिये तो त्यारे आपने loop control statement नो यूज करवो पड़े मित्रो आमाटे आपने looping statement स्टेडी करवा पड़े आमाटे C programming language नी अंदर आपनी पासे त्रण ओप्शन चे फस्ट ओन इस वाइल लूप सेकेंड ओन इस फोर लूप एन थर्ड ओन इस डूवाइल लूप ता त्रणे लूप छे एनी syntax हूँ थाए के विरीत एनो use थाए के विरीत एने initialize करावी शकाए के विरीत ना एने आपने declare करी शकाए आब दा statements ने syntax ने declaration ने आपने chapter number 5 नी अंदर discussion करवाना छी है मित्रो त्यार बात जो बात करी है chapter number 6 नी तेनू नाम छे introduction of array मित्रो आ chapter मा आपने कोई पन एक data type ना घणाबध वेरीएबल ने store करीने के विरीते sequence मा sequencing करी शकाए तेना माटे आपने एरे ने introduce करी शो आपने screen मा आप जोई शक्षो के आपनी पासे data घणी बदी type नो होई चे alphabet type नो होई चे numbers type नो होई चे घणी बदी type नो data होई चे तो आप बद्धा data ने आपने के विरीतना sequencing करी शकाए के विरीतना variable मा ओच्छा variable नो use करी आपने स्टोर करी शकाए ये बद्धू आपने एरे नी अंदर समझ वानू चे मित्रो आपना आपने आपने एरे ना types डिसकस करवाना चे एरे ना total त्रोन टाइप चे one-dimensional, two-dimensional and multi-dimensional एरे त्यार बाद आपने एरे नो declaration चेक करवानू चे इनिस्यालाइजेशन जोवानू चे अन्ने एरे ने केविर इतना एक्सेस करी शे का एवी एक्सेस मेथड पन आ चेप्टर नी अंदर सिखवानी चे तो आंते मित्रो आपने आपने आखे आखा सिले बस नी अंदर computer programming subject वी शे आपने जेटला पन चेप्टर चे तेनी highlights आपने आ वीडियो सेशन नी अंदर जोई लिदी तो आओ आओ सब्जेक्ट ने इंट्रेस्टिंग रिते example program साथे effective study करवा माटे next video नी अंदर आज channel नी अंदर मडिशू